नमस्कार मित्रों हर हर महारी स्वागत्याव शभी का एक बार फिल से आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक नई और ताजा वीडियो में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं 15 मई शो मुआर आपके राशी के महाराशी फल के बारे में कि 15 मई शो मुआर का दिन आपके लिए क्यासी रहेंगे इस दिन आपका शुबरंग और शुब अंक क्या रहेगा और साथ ही साथ बात करेंगे कितना प्रतिसत तक भाग आपका साथ निभाएगा लेकिन उश्य पहले आज के ग्रह नक्षत्र और पंचांग के बारे में जान लेती हैं दोस्तों आज दिनांक 15 मई दो हुजार तेविश दिन सो मुआर जो की भगबान भोरेनाद जी का पावन दिन है तिधी की अगर बात करें तो करश्न पक्ष की एकादसी तिधी एक बसकर 3 मिनट तक रहीगा वही नक्षत्र की अगर बात करें तो इस दिन पोरो भादर प्दा नक्षत्र का निर्माण हो रही है आज का अविजित महुर्द का समय 11 बजकर 56 मिनट से 12 बजकर 49 मिनट तक रहेगा आज का राहुकाल अर्धात दिन का असुब समय की बात करे तो 7 बजकर 28 मिनट से 9 बजकर 56 मिनट तक रहेगा दोस्तों इस राहुकाल के समय में कोई भी नए कामों की शुर्बात ना करे अब बात करती हैं सोरिय और चंद्रमा की तो दोस्तों ध्यान दिजिएगा सोरिय अपना राशी परिवर्तन कर रहे हैं और वो मेश राशी से निकल कर बिरिशब राशी में परवेश करने वाले हैं और चंद्रमा पूरे दिन रात मीन राशी में संचार करेगा तो आईए दोस्तों जानते हैं आपका देलिक राशिपल और यहाँ प्रेडिक्षन आपके चंदर राशी पर आधारित है तुला राशी बालों आपके भागी का ताना खुल चुका है अब आपको भागी का 101 प्रतिशत साथ मिलेगा जी हरोस्तों अब आपको कारिक्षत में ब्रद्धी होंगी नए सिरिशे धन कमाने के मौके मिलेंगे नौकरी में प्रमोशन हो सकता है जी हरोस्तों रुका हुआ फशा हुआ धन मिल सकता है आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर जी हरोस्तों धन प्राप्ती के मार्ग खुलेंगे आज आपको मान समान में ब्रद्धी होंगी साथी साथ पद प्रतिश्ठा बढ़ेंगी और जीवन साथी के साथ शंबंधों में काफी मधूरता देखने को मिलेंगी क्योंकि दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों मित्रों बस जो है दोस्तों का सहयूग मिलेगा शपूर्ट मिलेगा घर प्रिवार वालों का माता पिता का शबलोग आपके काम में आपको सहयूग करेंगी और आपके मन में शुकुन वा सांती बना रहीगा जी हादोस्तों, आज आप कोई महत्पुन कारियों की नए कारियों की शुरबात कर सकती हैं जिसमें भागे भी शहयो करेंगे किस्मत का शाथ मिलेगा और जुरुख व्यापार विशाई करती हैं उनके व्यापार में एक बड़े उच्छाल देखने को मिलेगा जी हाँ दोस्तों इसलिए हमने कहा है किस्मत का अब आपको पूरा-पूरा शाथ मिलेगा क्योंकि दोस्तों शमय कुछ बहादूरी भरे कदम उठाने का समय है इसमें हिचकिचाईएगा मत इसके अस्थान पर मजबुत फैसले देजिए जी हाँ दोस्तों अवशरों को जाने मत देजिएगा इस समय विश्वास पुरवक लिया गया फैसला नाट की ये तरीकेशी आपकी जिन्दगी को बदल सकता है जी हाँ दोस्तों शायद आपको अभी ये प्रतिक नौ हूँ पुराने संबंधों के बारे में फिर से सोचें और अर्थ हिन संबंधों को तोड़ देना ही आपके लिए सही रहेगा जी हाँ दोस्तों अपने घर से जुड़ी किसी अच्छी खबर के लिए आज आप तयार हैं आज आपके घर में कोई जो है बड़ी खुश खबरी दस्तक देने वाली है जी हाँ गरह शितारे हमें इस बात को लेकर संक्यत दे रहे हैं कि आपके घर में चार बड़े गुड़ नियूज मिल सकती हैं जी हाँ वो भी आने वाले अगले 24 घंटे के अंदर आप अपने घर को बदलने के मौके मिल सकती हैं या आप नए घर की अपनी योजना को अंतिम रूप दे शकती हैं जी हाँ दोस्तों शकारतम गुर्जा का लाब उचाएं अगर आप अपने घर या घर के किसी हिस्से को रेनोबेट या फिर रिमोडलिंग की योजना बना रहे हैं तो इस योजना को अमली जामा पहनाने के लिए सबसे अच्छा समय है जी हाँ दोस्तों इस समय में आप जो है ये काम कर सकती हैं ये मोगा हाथ से जाने नहीं देजिएगा अगर आपको अपने तरीके और अपने पार्टनर के तरीके में एक को चुनना पड़े तो आपके सामने एक मुस्किल इस्थती आशकती है जी हाँ लेकिन सांती बनाए रखें और किसी भी मुद्दे को लेकर अपने पार्टनर को अकरामक तरीके शेवाल ना करें जितना प्याद से वो आप शेव प्यार करती हैं उशे लौटाने की कोशिश करें जी हाँ और किसी और के कहे सुने अनुशार चलने की बजाए उस म अंतरन नहीं है और उनकी बजह से आप अपना कारी स्रिष्ट शर्व स्रिष्ट प्रदर्शन नहीं कर पा रहे हैं लेकिन विश्वाश रखें आप इमानदार और महनती हैं जी हाँ आप अपने महनत पर कुछ भी हासिल कर सकते हैं इसलिए खुद पर भरुशा रखें क्योंक कि आपके मालिक आपकी बादा और परिशानी को समझती हैं इसलिए आप इमानदार रहें और हमेशा की तरह काम करती रहें लाभ बनाने के लिए आपको विदेश में किसी के साथ जो है काम करने की जरूत है आपके बित और धन में जो है बढ़ने की शमता नजर आ रही है द औरों की सुने और माने की बजाए अपने आप पर सोच विस्वाश रखी। सोच समझ कर ही फैसल एने ना आप के लिए अधी उप्योगत रहेगा। अपने तरीके और अपने नजरिये के आधार पर देखेंगे तो बिलकुल ठीक है। फैसला ले पाएंगे आप बहु प्रतिश छोटी जल्द ही मिलने की वाली है। देखे रोस्तों आज आप काफी ब्यस्त हैं लेकिन इसके कारण अपनी एक्सरसाइस को बिलकुल ना छोड़े। जी हाँ जीम में आज नई मशिन पर महनत करके लेखें आप फिटनस के साथ साथ अपनी सुरक्षा के लिए भी करते रहें मार्सल आर्ट सिख सकती हैं। अगर आप मार्कर्स आर्ट सिखने की योजना बना रहे हैं तो अपनी रूटिन एक्सरसाइस को कुछ दिन के लिए छोड़ दें। नियमित जीम कारिकरम फिर उश्के बाद सुरू करें ये आपके स्वास्ते के लिए बहतर होगी। आज आपको अपने पार्टनर से बात करने के लिए काफी धीरत से काम लेना होगा। जी हाँ, आपको बिलकुल भी जल्दबाजी और हडबड़ी नहीं करना है, नहीं तो सब कुछ उलट फिर हो जाएगा। अगर शांती बनाए रखनी हैं तो सूच समझ कर बोलें, छोटी मोटी कही शुनी भी गंभी रूप का धारन ले सकती है। हाला कि ऐसा कभी कबार होता है, इससे अधिक तुल ना दें, अगर देंगे तो जीवन की किसी छोटी चीज को खो देंगे। जी हाँ, आप चुपी धारन सबसे बहतर रहेगा। जी हाँ दोस्तों, वही दोस्तों, आपके लिए जो समय होंगे, आप इस समय शांती में नहीं हैं। जी हाँ, आपका मन इधर उधर कामों में भटक रही है, आपके दिल और दिमाग के वीज एक निरंतर यूद है, कि किस तरह शे नैतिक और तार्किक रूप शे सही निर्मय लिया जाए, अपने दिल की बात सुने और अपने मन को शांती करने के लिए कुछ करें। जी हाँ, अपने आपको एक नई जिम्यदारियां शोपें, अगर आप बिना सोचे समझे खर्च करेंगे, तो आपको वितिय परिशानी हो शकती है, जी हाँ, आने वाले अगले 24 घंटे तक खर्चों की अधिकता रहेगी, आपको सोच समझ कर ही खर्च करना होगा, जी हाँ आपके साथ साथ खर्चे भी रहेंगे, आपको अपने बजट का धियान रखकर ही खर्च करना है, तो दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे कुछ इस तरह शे रहने वाला है, अगर जानकरियां आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करेंगे, अब बात करती हैं, शुबरंग और शुब अंग की, तो आज आपका शुबरंग है शपेद कलर और शुब अंग है पांच, भाग्य साथ निभाएगा तकरिबन 80 प्रतिज़त, तो जाते जादे वीडियो को एक लाइक जरूर प्रदान करें, दोस्तों दिन आपका शुब हो मंगल मै हो.